नमस्कार, जय हिंद। एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। साथियों, हम सभी लोग कृषि प्राविधिक सहायक के लिए लगातार अपनी कक्षाओं को अटेंड कर रहे हैं। आपको पता है यह समय आने ही वाला है जब यहाँ से कोई ना कोई वैकेंसी बहुत जल्दी अनाउंस हो आप सभी के लिए। हम सब जानते हैं कि कृषि प्राविधिक सहायक हमारे लिए एक बिग अपॉर्चुनिटी है, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे मन में एक संशय है और संशय इस बात का है कि पता नहीं ये भर्ती कब आएगी और कैसे आएगी। देखिए, ये तो क्लियर है कि आपके लिए लगभग चौंतीस पैंतीस सौ पोस्ट किसी भी अवस्था में मार्च में कहा गया था कि मार्च में, मार्च के फर्स्ट वीक में आएगी, पर मार्च का फर्स्ट वीक निकल गया। लेकिन ये क्लियर है कि मार्च और अप्रैल के बीच ये भर्ती हो, मतलब किसी भी परिस्थिति, किसी परिस्थिति में आवेदन शुरू होना ही होना है। तो अगर मान लीजिए मार्च से आपका आवेदन शुरू हो जाएगा तो देखा जाए हमारे पास उतना भी समय नहीं है जितने में हम बहुत अच्छा पढ़ लेंगे। तो हमारे पास बहुत अच्छा समय नहीं है, लेकिन फिर भी हम सभी लोगों को कुछ ऐसे तैयारी करनी है कि किसी परिस्थिति में हमारा एग्जामिनेशन ना रुके। लगातार संस्थान में आप सभी को सभी विषयों के डेमो क्लासेस प्राप्त हो रहे हैं। आप कृषि विज्ञान की क्लासेस पढ़ रहे हैं, साइंस की क्लास पढ़ रहे हैं, Indian polity, geography, history, Hindi, सारी क्लासेस आपको मिल रही हैं और मैथमेटिक्स और रीजनिंग की क्लासेस भी आपकी बहुत जल्दी शुरू हो जाएंगी। आज मैं आप सभी से कृषि विज्ञान के बारे में, कृषि विज्ञान जो अनुसंधान संस्थान होते हैं, यहाँ से जो क्वेश्चन आता है उसकी मैं बात करूंगा। देखिए, जहां तक मुझे पता है सभी लोगों को अनुसंधान संस्थान के बारे में सारी बातें बहुत अच्छे से पता हैं, लेकिन कुछ ऐसे बच्चे भी होते हैं जो काफ़ी पहले बी एस सी ए जी कर चुके हैं और पिछली भर्ती उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। तो ऐसे बच्चों के लिए विशेष उपहार के तौर पर, एक तोहफे के तौर पर लगातार हम लोग कुछ ना कुछ पब्लिक दे रहे हैं। जैसे मैंने प्रीवियस पब्लिक क्लासेस में आप सभी के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक होते हैं उन पर चर्चा और परिचर्चा करी है। तो आज हम प्रमुख अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान परिषद, इन सब की बात करेंगे। जैसे कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ है, या भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, भारतीय गेहूं और जल और जौ अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है, राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है। तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। इन सारे क्वेश्चंस पर हम लोग आज विस्तृत बातचीत करेंगे। तो साथियों, आइए शुरुआत करते हैं कुछ ऐसे बिंदुओं से जिस बिंदु से सबसे अधिक क्वेश्चन बने हुए हैं।
तो साथियों, आप जो है अगर देखेंगे इस मैप को तो साथियों हम लोग इसी मैप से पढ़ेंगे पूरे पॉइंट को, डिस्कस करेंगे कौन-कौन से अनुसंधान परिषद दोस्तों और कौन-कौन से अनुसंधान संस्थान जो हमको पढ़ने चाहिए, जहां से हमारे परीक्षा में प्रश्न लगातार बने हुए हैं, ठीक है ना। तो मैं जो है लगातार आपको पॉइंट बता रहा हूं। पॉइंट अगर आपको याद हो पहले से तब भी साथियों, तब भी कोई बात नहीं, अगर आपको याद नहीं है तब भी दोस्तों क्या करना आप सभी को, आप सभी को इन सारे पॉइंट को अच्छे से नोट करना है, ठीक है। कुछ दोस्तों ऐसे मतलब ऐसे नोट करना है कि एग्जाम में बनने वाले सारे जो हमारे क्वेश्चन हैं वो अच्छे से यहां से कवर अप हो जाएं, ठीक है। तो आइए दोस्तों देखते हैं प्रमुख अनुसंधान संस्थान। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा आप सभी से भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की सबसे पहले हम लोग बातचीत करेंगे। भारतीय कृषि पहले कहेंगे यहां पर कृषि संबंधित, कृषि संबंधित संबंधित प्रमुख प्रमुख अनुसंधान संस्थान। तो कृषि संबंधित प्रमुख अनुसंधान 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 संस्थान agriculture related research institute of India, इसकी हम लोग बातचीत करेंगे। तो अगर मैं सबसे पहले आपसे बातचीत करूं दोस्तों, तो यहां सबसे पहले है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। इसकी स्थापना दिवस के बारे में भी बात करेंगे हम लोग कि आखिर इसकी स्थापना कब हुई थी, क्वेश्चन यहां से बन सकता है। तो दोस्तों पहले क्या है, भारतीय कृषि, भारतीय कृषि कृषि अनुसंधान अनुसंधान परिषद। देखिए तो दोस्तों इसको हम कहते हैं ICARI, Indian Council of Agriculture Research Institute, ICA तो ICAR Indian Council of Agriculture Research दोस्तों। अब इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 23 मई उन्नीस सौ उनतीस को। 23 मई उन्नीस सौ उनतीस, अब ये है कहाँ पर? 23 मई उन्नीस सौ उनतीस, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन। और ये दोस्तों स्थित कहाँ पर है, ऐसे क्वेश्चन भी बन सकते हैं। तो ये है नई दिल्ली। दोस्तों कहाँ पर है ये? ये है नई दिल्ली। ओके, तो ये नई दिल्ली में दोस्तों स्थित है, ठीक है ना। कहाँ पर? तो नई दिल्ली में साथियों ये स्थित है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, ये नई दिल्ली दोस्तों स्थित है। अब देखिए यहाँ पर अगर मैप में दोस्तों हम बात करें तो मैप में इसकी लोकेशन दोस्तों कहाँ पर दोस्तों, यहाँ देखिए ये है दिल्ली, यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर है आई सी ए आर, यहाँ पर है। नेक्स्ट बात करते हैं हम सभी लोग नंबर सेकंड साथियों, अगर सेकंड की हम लोग बात करें तो कहते हैं आई ए आर आई भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, भारतीय कृषि, भारतीय कृषि, कृषि, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, अर्थात इसे हम कहते हैं I A R I, agriculture research institute, Indian agriculture research institute. साथियों इसकी जो स्थापना दोस्तों हुई थी ना पहले पूसा में, साथियों पूसा बिहार, पूसा बिहार में ये स्थापित किया गया दोस्तों। सबसे पहले पूसा बिहार में इसकी स्थापना हुई थी 1905 में दोस्तों, 1 अप्रैल 1905 में। ओके, 1 अप्रैल 1905 में इसकी स्थापना हुई। लेकिन दोस्तों क्या किया गया, इसको फिर स्थानांतरित कर दिया गया। इसका जो स्थानांतरण हुआ है ये कहां हुआ था? ये साथियों नई दिल्ली किया गया। कहां पर? नई दिल्ली। तो नई दिल्ली में इसका स्थानांतरण कर दिया गया था 29 जुलाई को। साथियों 29 जुलाई सन 1936, 1936। तो 1936 में क्या किया गया, इसको फिर से वहाँ से ट्रांसफर कर दिया गया। अब साथियों आगे बढ़ते हैं, इसके बाद देखिए नेक्स्ट जब हम लोग बातचीत करेंगे तो एक रहा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद दोस्तों और एक भारतीय कृषि अनुसंधान दोस्तों, आगे है भारतीय गेहूँ और जल जौ अनुसंधान संस्थान। नंबर थर्ड है भारतीय गेहूँ, गेहूँ और जौ, गेहूँ व जौ अनुसंधान संस्थान। देखो, जो बहुत फ़ेमस है ना, वहाँ से क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन जो कम फ़ेमस है, वहाँ से क्वेश्चन जब बनता है तो हम लोग सॉल्व नहीं कर पाते हैं। तो ये दोनों बहुत फ़ेमस है, चाहे वो आई सी ए आर हो, चाहे वो आई ए आर आई हो, यहाँ ये दोनों खूब फ़ेमस है। लेकिन यहाँ पर जो भारतीय गेहूँ और जौ अनुसंधान संस्थान दोस्तों, ये पड़ता है करनाल हरियाणा में। साथियों कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है करनाल हरियाणा, करनाल हरियाणा में पड़ता है दोस्तों। और अगर देखा जाए तो करनाल हरियाणा साथी यह जो है यहाँ पर पड़ता है। और दोस्तों इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई थी, तो 1965 में इसकी स्थापना हुई। 1965 में बहुत जल्दी एक ऐसी क्लास भी आएगी जहाँ पर हम लोग बात करेंगे इन सबके आ, मतलब कौन कौन वहाँ पर आ, दोस्तों कौन वहाँ पर डायरेक्टर है या फिर वहाँ की क्या क्या विशेषताएँ और भी होती हैं, तो बहुत जल्दी ऐसी क्लास भी आएगी। अब देखो इसके बाद साथियों हमने तीन यहाँ पर कवर कर लिए हैं। इसके बाद अगर आगे बढ़ा जाए तो दोस्तों नेक्स्ट क्या है, राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र। राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र साथियों इसके बारे में क्वेश्चन खूब पूछता है। तो राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, तो ये नेशनल राइस रिसर्च सेंटर है, अनुसंधान केंद्र। दोस्तों अगर देखा जाए ये कहां पड़ता है, तो ये पड़ता है कटक में, बहुत फ़ेमस, बहुत जो है कई बार क्वेश्चन बना हुआ है यहां से। तो ये पड़ता है कटक उड़ीसा में। दोस्तों कहां पड़ता है ये? ये पड़ता है कटक उड़ीसा। आप जानते होंगे उड़ीसा एक तटीय राज्य है। और इसी साथियों उड़ीसा में अगर देखेंगे दोस्तों कहां पर पड़ता है ये, तो ये देखो दोस्तों ये हाँ दोस्तों देखिए यहां पर ये रहा उड़ीसा, देखो यहां पर, तो दोस्तों यहां पड़ता है राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, ठीक है ना, कटक उड़ीसा में। दोस्तों 23 अप्रैल 23 अप्रैल 1946 को इसकी स्थापना हुई। 23 अप्रैल 1946, 23 अप्रैल 1946 को सबसे पहले इसकी स्थापना हुई थी। तो राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र दोस्तों कहां पर पड़ता है? यह पड़ता है कटक उड़ीसा में। काफी चर्चित है, काफी महत्वपूर्ण है, यहां से प्रश्न आ सकते हैं। तो पूरी दोस्तों पूरे अच्छे ही बताए दोस्तों इसको आप लोग पढ़िएगा। आगे है केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान, नेशनल कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट कहेंगे केंद्रीय केंद्रीय कपास कपास अनुसंधान संस्थान। जैसे ही कपास अनुसंधान संस्थान की बात आती है तो तुरंत हम लोग जानते हैं कि कपास की खेती सबसे ज़्यादा कहाँ होती है। तो कपास की खेती सर्वाधिक मात्रा में कहाँ होगी? यह होती साथियों महाराष्ट्र में। तो उसी प्रकार देखिए यह भी कहाँ पर है? यह भी नागपुर में है। और नागपुर कहाँ पड़ता है? नागपुर पड़ता है महाराष्ट्र। तो यह महाराष्ट्र के नागपुर में यह स्थापित किया गया है साथियों, इसकी स्थापना हुई है नागपुर महाराष्ट्र में। दोस्तों है क्या ये केंद्रीय कपास अनुसंधान संस्थान? दोस्तों यह देखिए अप्रैल 1976 को, अप्रैल 1976, 1976 में इसकी स्थापना की गई थी, इसको स्टेबलाइज किया गया था। अगर देखिए इस तरह दोस्तों आगे हम बात करें तो आगे है केंद्रीय भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, यहां से क्वेश्चन खूब बनता दोस्तों। गन्ना अनुसंधान संस्थान कहां पर है और चीनी अनुसंधान केंद्र कहां दोस्तों? तो कहेंगे भारतीय, भारतीय गन्ना, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान। देखो एक लखनऊ वाले में और एक कानपुर वाले में बड़ा सब कंफ्यूज रहते हैं। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान अगर आपसे पूछता है, अगर आपसे यह पूछा जाता है तो यहां आप दोस्तों कहेंगे लखनऊ में पड़ता है दोस्तों। कहां पड़ेगा? तो ये लखनऊ में स्थित है दोस्तों, ये लखनऊ में स्थित है। लेकिन अगर आपसे पूछता है कहीं पर भी दोस्तों, अगर आपसे पूछता है कि केंद्रीय या राष्ट्रीय चीनी संस्थान कहां पर, तो यहां थोड़ा सा दोस्तों ध्यान देना पड़ेगा आपको। यह पड़ता है लखनऊ उत्तर प्रदेश में, लखनऊ, लखनऊ उत्तर प्रदेश, लखनऊ उत्तर प्रदेश, और इसकी दोस्तों स्थापना 1932 के आसपास, साथियों 1932 में इसकी स्थापना की गई थी। देखो यहां जितने दोस्तों पॉइंट हैं सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अभी देखिए आपको लग रहा होगा कि आपको सब आ रहा है, और मैं इस बात को मानता भी हूं दोस्तों कि आपको सब कुछ आ रहा है यहां से। लेकिन देखो जब एग्जाम में हम लोग बैठते हैं ना, कभी-कभी दिमाग दोस्तों हमारा वहां पर क्लिक नहीं कर पाता चीजों को, और वहां हम भूल जाते हैं। तो साथियों इसीलिए आपको यहां पर समझना पड़ेगा जितने पॉइंट हम लोग पढ़ रहे हैं ये सारे पॉइंट साथियों हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इसलिए हमको अगर आ रहा है तब भी, और नहीं दोस्तों नहीं आया तब भी, इसको हम अच्छे से लिखेंगे, नोट करेंगे अपने पास, ताकि जब भी एग्जाम आए तो यहां से हम क्वेश्चन कर ले जाएं। साथियों आगे है गन्ना प्रजनन संस्थान। गन्ना प्रजनन संस्थान गन्ना प्रजनन प्रजनन संस्थान। ये पड़ता है कोयम्बटूर तमिलनाडु में। जानते हैं जितने गन्ने जो बन के दोस्तों आते हैं ना, उस पर लिखा होता है कोयम्बटूर सीओ, तो कहेंगे कोयम्बटूर, कोयम्बटूर तमिलनाडु। यहां पर गन्ना प्रजनन केंद्र, मतलब गन्ने की नई नई जो प्रजातियां हैं यहां दोस्तों यहां विकसित की जाती हैं। और 1912 में, 1912 में इसकी स्थापना करी गई थी, तो इसको 1912 में स्थापित किया गया था। दोस्तों क्या है ये? ये है गन्ना प्रजनन संस्थान। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र कहां पर है? केंद्रीय कॉफी अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय, केंद्रीय कॉफी, कॉफी अनुसंधान, अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय कॉफी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? अब कॉफी का सबसे अधिक उत्पादन साउथ में दोस्तों कहां होता है? कर्नाटक के साथियों आसपास होता है। तो वही कहेंगे दोस्तों यहां पर क्या है? चिकमंगलूर, आपने नाम सुना होगा चिकमंगलूर। तो साथियों चिकमंगलूर क्या है? चिकमंगलूर ये पड़ता है कर्नाटक में। दोस्तों कहां पड़ता है? ये पड़ता है कर्नाटक में चिकमंगलूर। तो साथियों यहीं पर सबसे पहले केंद्रीय काफी अनुसंधान संस्थान दोस्तों 1925 में स्थापित किया गया था। 1925 में दोस्तों क्या किया गया था? स्थापित किया गया था। दोस्तों ये क्या है? ये है आ, केंद्रीय काफी अनुसंधान संस्थान, जहां पर कहवा की खेती के बारे में सब रिसर्च होता है कि कैसे दोस्तों इसकी खेती की जाए। दोस्तों आगे है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय, केंद्रीय आलू, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। अगर साथियों मैं आलू की बात करूं तो देखिए आलू के उत्पादन में हम लोग अग्रणी हैं उत्तर प्रदेश। तो केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान हमारे यूपी में दोस्तों गेहूं भी खूब होता है, खूब आलू भी होता है, खूब धान भी होता है। देखो ये पड़ता है शिमला हिमाचल प्रदेश। कहाँ दोस्तों? ये पड़ता है शिमला। यहाँ की जो कुफरी प्रजाति है बड़ी फेमस है, शिमला हिमाचल प्रदेश। यहां दोस्तों क्या पड़ता है? यहां पड़ता है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। और उन्नीस में 1946 में इसकी स्थापना की गई थी, तो यह भी आप जानते रहिए। ओके, 1946 में इसको स्थापित किया गया था। दोस्तों अगर आगे मैं बातचीत करूं आप सभी से, तो यहां देखिए गन्ना प्रजनन संस्थान, केंद्रीय कॉफी अनुसंधान संस्थान और केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। दोस्तों इतना पढ़ने के बाद इसको बोलते हैं central potato research institute, central potato research institute, CPRI दोस्तों इसको बोलते हैं, सीपीआरआई इसको बोलते हैं। ओके दोस्तों, चलिए अब देखिए आगे दोस्तों, आगे क्या है, केंद्रीय रेशम उत्पादन अनुसंधान केंद्र। तो केंद्रीय रेशम उत्पादन अनुसंधान केंद्र, केंद्रीय केंद्रीय रेशम उत्पादन उत्पादन अनुसंधान केंद्र, अनुसंधान केंद्र ये कहां पर है, अनुसंधान केंद्र। तो भाई देखो रेशम कहाँ होता है, रेशम मैक्सिमम देखो या तो कुछ जो पूर्वी भारत होते हैं वहां होता है, पूर्वोत्तर भारत तो या फिर ये दक्षिण भारत में होता है। तो साथियों मैसूर जो पड़ता है ना, मैसूर पड़ता है कर्नाटक में, तो मैसूर कर्नाटक में ही यहां पर रेशम का उत्पादन अनुसंधान केंद्र है, मैसूर कर्नाटक, मैसूर कर्नाटका दोस्तों यहां पर पड़ता है। और इसकी स्थापना हुआ दोस्तों हुई थी उन्नीस सौ इकसठ दोस्तों, उन्नीस सौ इकसठ में। तो उन्नीस सौ इकसठ में इसकी स्थापना सबसे दोस्तों पहले की गई थी। अब साथियों आगे हम बात करेंगे, जो ये है इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनचास दोस्तों, ये उनचास रहेगा। अब देखिए आगे नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों, नेक्स्ट आपका राष्ट्रीय रबर अनुसंधान संस्थान। तो रबर की खेती कहां होती है, यह भी हमारे दक्षिण भारत में दोस्तों अधिकतम होती है। तो कहेंगे यहां पर राष्ट्रीय, राष्ट्रीय रबर, राष्ट्रीय रबर अनुसंधान, अनुसंधान संस्थान। तो राष्ट्रीय रबर अनुसंधान संस्थान यह कहां पर है, राष्ट्रीय रबर अनुसंधान संस्थान यह कहां पर है, अगर इसके बारे में आपसे दोस्तों बात करूं तो रबर देखो हमारे दक्षिण भारत में, केरल में, तमिलनाडु में यहां बहुत ज्यादा मात्रा में होता है दोस्तों। यहां कहेंगे जो कोयट्टम पड़ता है केरल में, साथियों केरला में क्या है, केरला में है कोयट्टम, केरल में दोस्तों क्या है, यहां पर दोस्तों क्या है, एक कोयट्टम नामक स्थान है, कोयट्टम, और साथियों यही कोयट्टम में जो पड़ता है केरल में, यहाँ पर रबर का अनुसंधान संस्थान है। 1955 में इसको खोला गया था, 1955 में। दोस्तों 1955 में इसको स्थापित किया गया था। तो साथियों इसके बाद देखिए राष्ट्रीय रबर अनुसंधान संस्थान के बाद हम बात करेंगे आगे। आगे देखिए राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र है और राष्ट्रीय दलहन अनुसंधान संस्थान। दोस्तों देखिए अगर बात करें राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र, तो राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र, अब बताओ चाय का बागान अधिकतर कहाँ है? तो राष्ट्रीय चाय अनुसंधान अनुसंधान तो राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र, ओके, पहला ये हो गया। दूसरा दोस्तों क्या हो गया? भारतीय दल, दलहन अनुसंधान संस्थान, भारतीय दलहन अनुसंधान अनुसंधान भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान ये कहां पर है? देखो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहां पर है और राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र कहां पर है। जहां तक हम जानते हैं जो चाय का उत्पादन है, चाय की खेती साथियों पहाड़ी एरिया में, पहाड़ी जो ढलान क्षेत्र होते हैं वहां पर, जैसे मान लीजिए आपका शिमला हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, असम हो गया, मेघालय, साथियों ऐसे क्षेत्रों में चाय खेती खूब होती है। तो यहाँ देखिए जोरहट पड़ता है, जोरहट असम में ही पड़ता है। तो कहेंगे जोरहट जो है, इस जोरहट असम में राष्ट्रीय चाय अनुसंधान संस्थान दोस्तों है, राष्ट्रीय चाय अनुसंधान संस्थान तो कहा तो ये जोरहट असम में पड़ता है। साथ ही इसके बाद देखिए आगे है भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, दोस्तों पड़ता है कानपुर में। हमारे दोस्तों कानपुर में पड़ता है। और कानपुर कहाँ है? कानपुर आपके उत्तर प्रदेश में है, ये सब जानते हैं। तो दोस्तों यहां से क्वेश्चन बनता है। अब यहां देखिए 1911 में यह स्थापित हुआ और उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना की गई थी। तो राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र दोस्तों कहां पर है? यह पड़ता है जोरहट में। और राष्ट्रीय भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान, देखो यहां कुछ तो ऐसा है जो हर परीक्षा में पूछा गया है, चाहे वो एग्रीकल्चर हो या नॉन एग्रीकल्चर, कोई दोस्तों एग्जाम होता है, कुछ पॉइंट इसमें ऐसे हैं जो हर एक एग्जाम में बराबर दोस्तों पूछे गए हैं। इसीलिए हम सभी को इस पर विशेष गौर करके साथ ही उसको पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों यहां हमने पढ़ लिया राष्ट्रीय चाय अनुसंधान केंद्र और भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। दोस्तों आगे है भारतीय तिलहन अनुसंधान संस्थान। क्या है? भारतीय तिलहन, भारतीय भारतीय तिलहन तिलहन अनुसंधान संस्थान अनुसंधान संस्थान ये पड़ता है साथियों हैदराबाद में। दोस्तों ये पड़ता है हैदराबाद में। और साथियों आपको पता है दोस्तों, जो जो दोस्तों हैदराबाद है वो किस स्टेट में है? दोस्तों पहले ये था आपके आंध्रा में, लेकिन अब दोस्तों आ गया तेलंगाना में। तो कहेंगे हैदराबाद, हैदराबाद तेलंगाना, तेलंगाना दोस्तों यहां पर है ये, ओके। और साथ ही इसके बाद देखिए केंद्रीय जूट और समवर्गीय रेशम अनुसंधान संस्थान दोस्तों ये पड़ता है आपका बैरकपुर पश्चिम बंगाल में। दोस्तों कहते हैं राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान संस्थान, अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय सोयाबीन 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 अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान संस्थान साथ ही कहां पड़ता है? राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान संस्थान अगर देखा जाए दोस्तों तो यह पड़ता है इंदौर मध्य प्रदेश में। तो कहां पड़ता है? यह पड़ता है इंदौर मध्य प्रदेश, क्योंकि आप जानते होंगे कि मध्य प्रदेश में सोयाबीन खूब होता है दोस्तों। इंदौर पड़ता है दोस्तों, ये पड़ता है हमारे एमपी में, इंदौर मध्य प्रदेश। दोस्तों क्या है ये? राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान संस्थान दोस्तों। इसका दोस्तों दोस्तों आगे बढ़ेंगे, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र का ये पूछा गया है, केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र ये पूछा गया कई परीक्षाओं में। तो केंद्रीय तंबाकू तंबाकू अनुसंधान अनुसंधान केंद्र ये कई परीक्षा में पूछा गया, जानते हो आप सभी लोग। ये पड़ता है राजा मुद्री, और ये दोस्तों कहां पर? ये हैदराबाद दोस्तों, ये आंध्र प्रदेश पड़ता है, राजा मुद्री आंध्र प्रदेश कहेंगे, राजा मुद्री, राजा मुद्री, और ये पड़ता है आंध्र प्रदेश में, राजा मुद्री आंध्र प्रदेश दोस्तों। ये पड़ता है आपका, कहेंगे केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान दोस्तों कहां पड़ता है? ये पड़ता है आपका राजा मुद्री दोस्तों, कहां पर? ये पड़ता है आपके आंध्र प्रदेश में साथियों। क्वेश्चन देखिए यहां से बनेंगे और यहां से बनने वाले क्वेश्चन भी दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट होंगे, तो ये सब चीजें आप अच्छे से पढ़ते रहें दोस्तों। वो आगे बढ़ेंगे और साथ ही जो हमारा दोस्तों आगे देखिए पॉइंट कौन सा है दोस्तों, अगर हम आगे वाले पॉइंट पर बातचीत करें आप सभी से तो दोस्तों नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है राष्ट्रीय मसाला, राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान संस्थान। दोस्तों क्या है कि राष्ट्रीय बीज मसाला, राष्ट्रीय बीज मसाला, बीज मसाला मसाला अनुसंधान संस्थान, अनुसंधान संस्थान।
दोस्तों ये पड़ता है अजमेर। अजमेर कहा दोस्तों? तो ये है आपका राजस्थान में। तो अजमेर राजस्थान, अजमेर राजस्थान, ओके। कहेंगे राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान संस्थान दोस्तों कहां पड़ रहा है? तो ये पड़ रहा है अजमेर में। अजमेर कहां पड़ता है दोस्तों? ये पड़ता है आपके राजस्थान में। आगे है राष्ट्रीय केला अनुसंधान संस्थान दोस्तों, राष्ट्रीय केला अनुसंधान केंद्र, राष्ट्रीय राष्ट्रीय केला केला अनुसंधान अनुसंधान केंद्र। तो भाई केला के बारे में पूछ रहा है, केला इस समय आप लोग खूब खा रहे होंगे ना, तो भाई कहां पड़ता है? देखो केला वाला दक्षिण भारत में खूब होता है। तो साथियों दोस्तों हम कहेंगे कि दक्षिण भारत में ही पक्का यह है, है ना। तो यह कहेंगे दोस्तों यह पक्का साउथ में दोस्तों है। त्रिची आप जानते हैं, त्रिची, त्रिची, और त्रिची दोस्तों कहां पड़ता है? त्रिची पड़ता है तमिलनाडु में। तो भाई देखो तमिलनाडु में खूब, तमिलनाडु दोस्तों वहां पर यह है। अच्छा ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान। भाई ये तो काफी इंपॉर्टेंट है, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान। साथियों ये कहां पड़ेगा? तो भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान, तो भाई ये पड़ता अपने वाराणसी में ही। अब इसके बारे में कौन नहीं जानता है, लेकिन ध्यान देना क्वेश्चन यहां से बनेगा तो रॉन्ग आपका नहीं होना चाहिए किसी भी स्थिति में दोस्तों, ओके ना। साथियों आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय मसाला अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तो केंद्रीय केंद्रीय मसाला अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय मसाला मसाला अनुसंधान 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 संस्थान संस्थान दोस्तों कहां पड़ता है ये? कहेंगे केंद्रीय मसाला अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय मसाला अनुसंधान संस्थान। दोस्तों यह क्या पड़ता है? दोस्तों यह पड़ता है, यह भी दोस्तों पड़ता है आपके साउथ इंडिया में। कोझिकोड नाम सुना होगा आप लोगों ने, कोझिकोड जानते हैं साथियों? कोझिकोड पड़ता है, कोझिकोड केरल दोस्तों, कोझिकोड में ये पड़ता है आपके केरल में। तो साथियों हमने अभी आधा ही समझ पढ़ा हुआ है दोस्तों, हमने समझिए अभी आधा ही पढ़ा हुआ है, अभी इसके बाद बहुत सारा पढ़ने को बाकी है। तो बैच में निसंदेह क्लास इससे अच्छी चल रही है, बहुत शानदार बैच रन कर रहा है हम सभी का। आप सभी लोग अगर इच्छुक हैं कि आप ये बैच लें और आपको आपको निश्चित सफलता प्राप्त हो, सही मार्गदर्शन में सही अनुभव अध्याप अध्ययन अध्यापन के द्वारा अगर आप चाहते हैं कि मैक्सिमम अंक ला करके आप सफलता को अर्जित करें, तो साथियों निश्चित तौर पर मैं कहूंगा पहले हमारी बैच जुड़िए, डेमो लीजिए।
चार पाँच क्लास पढ़िए, अगर समझ में आए तब एडमिशन लीजिए आप। लेकिन हाँ, बहक करके आप भागिए मत, चूंकि यहाँ पर हर विषय एक नया, एक अलग और एक अनुभवी अध्यापक पढ़ाता है, ठीक है ना। साइंस अलग है, पॉलिटी अलग अध्यापक, ज्योग्राफी अलग अध्यापक, साइंस दोस्तों अलग है, कृषि के अलग है, मैथ के अलग है, रीजनिंग के अलग है, हिंदी के अलग है। ऐसा नहीं कोई एक ही व्यक्ति सभी विषय पढ़ा रहा है, ऐसा नहीं है। साथियों देखा मैंने पढ़ाते हुए, लोग पढ़ाते हैं एडीज इजिप्टाई, कहते हैं एंडीज इजिप्टाई। ये कृषि विज्ञान देखो पढ़ाने का स्तर लोगों पढ़ा, लोग पढ़ा रहे हैं इस तरह से। इसीलिए सभी लोग ध्यान रखिएगा, आप सभी लोग पूरी ईमानदारी से पढ़िए, लगे रहिए और समय आप मत गंवाइए, मत समय गंवाइए और मत चक्कर पड़िए ऐसे लोगों के जिनके चक्कर में पड़ करके आपका समय भी लॉस हो और भाई पैसा भी लॉस हो। ठीक है दोस्तों, चलिए मिलेंगे बहुत जल्दी, बात करेंगे दिवस के बारे में। धन्यवाद सभी को।